यदि आप भी यही मानते हैं कि भारत का इतिहास केवल मुगलों और अंग्रेज़ों का इतिहास नहीं है और हमारे विद्यार्थियों को भारत का वास्तविक और गौरवशाली इतिहास पढ़ाया जाना चाहिए, तो यह वीडियो पूरा देखें और ध्यान से देखें, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि कितने बड़े और महत्वपूर्ण बदलाव इतिहास की पाठ्यपुस्तकों में होने जा रहे हैं और साथ में यह भी बताऊंगा कि क्यों इन बदलावों से वामियों, इस्लामियों और कामियों की छातियों पर सांप लौट रहे हैं। आपको यह जानकर खुशी होगी कि अब हमारे विद्यार्थी गुलामी, पिछड़ापन, गरीबी और कायरता का भरमार वाले इतिहास के स्थान पर भारतवासियों के संघर्ष, शौर्य, समृद्धि और विजेता का इतिहास पढ़ेंगे। उनकी पुस्तकों में ये इतिहास अब पढ़ाया जाएगा। अब देश की राजपूत, जाट, मराठा, बुंदेला और तमाम जातियों के शौर्य और बलिदान का इतिहास देश के विश्वविद्यालयों में गर्व से पढ़ाया जाएगा। जी हाँ, मैं हूं Anant Vishwendra Singh, आपका मेरे इस YouTube चैनल में स्वागत है। यहाँ एक निवेदन है, यह चैनल अभी तक यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें, बेल आइकन दबा दें और अपने फ़ोन का नोटिफिकेशन स्पेसिफिकली ऑन कर दें, जिससे आपको मेरे वीडियोस के बारे में समय से जानकारी मिल सके, क्योंकि जानोगे तभी जीतोगे। हुआ यह है कि UGC यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो कि देश के सभी विश्वविद्यालयों को रेगुलेट और गाइड करती है, उसने 15 फरवरी 2021 को एक नोटिफिकेशन जारी किया और उसके साथ ही BA History ऑनर्स का नया, बिल्कुल नया पाठ्यक्रम जारी करके इतिहास के शिक्षकों, शोधकर्ताओं और विद्यार्थियों से कहा कि UGC इतिहास का ये नया पाठ्यक्रम लागू करने जा रही है, अतः इस पर आप अपने सुझाव 28 फरवरी तक दीजिए। बस इसी पाठ्यक्रम को लेकर देश के उस तबके को भारी परेशानी है जो भारत के गौरवशाली अतीत को कभी स्वीकार ही नहीं कर सका। अब मैं बताता हूँ नया पाठ्यक्रम वास्तव में है क्या और बदलाव क्या होने जा रहे हैं। जो ड्राफ्ट UGC ने जारी किया है उसका नाम है learning outcome based curriculum framework for BA history. यह ड्राफ्ट का पहला पेज है, बहुत धैर्य और ध्यान से देखिए। आगे देखते हैं, इसमें पहला पेपर ही जबरदस्त धमाकेदार है, आइडिया ऑफ भारत। वाह, आइडिया ऑफ भारत स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। Paper one, the idea of Bharat. इसका यूनिट वन देखिए, कॉन्सेप्ट ऑफ भारतवर्ष। क्या? कॉन्सेप्ट ऑफ भारतवर्ष, यानी शुरुआत किससे?
भारतवर्ष से। भारतवर्ष माने अखंड भारत, यानी ये वाला भारत। आप समझ रहे हैं इसका मतलब? सांप नहीं लौटेंगे तो क्या होगा भाई? चलिए आगे देखिए, इसमें क्या पढ़ेंगे। पहला टॉपिक है अंडरस्टैंडिंग ऑफ भारतवर्ष, यानी हमारे विद्यार्थी भारतवर्ष को समझेंगे और फिर क्या होने वाला है भविष्य में, ये आप खुद अंदाज़ा लगाइए। अगला इम्पॉर्टेंट टॉपिक है Indian concept of time and space. क्या बात है, यानी इस विषय को पढ़ने के साथ ही विद्यार्थियों को समझ आएगा कि यूरोप से बहुत पहले भारत के ऋषि और मुनि समय और अंतरिक्ष के बारे में बहुत गहरी, सटीक और वैज्ञानिक जानकारी रखते थे और इसीलिए हमारी कालगणना यानी कैलेंडर शुद्ध और वैज्ञानिक है। यानी हम जो वर्ष प्रतिपदा वाले दिन हिंदू नववर्ष मनाते हैं उसका पूर्ण वैज्ञानिक आधार है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, the glory of Indian literature, Veda, Vedanga, Upanishads, epics, Jain and Buddhist literature, Smriti, Puranas etcetera. यानी इसके बाद भी बहुत कुछ हमारे बच्चे पढ़ेंगे। अब इसके बारे में क्या कहें, पूरा वैदिक कल्चर अब इतिहास का अंग होगा। मैं बहुत शॉर्ट करके आपको बता रहा हूँ, वैसे तो पूरे 99 पेज हैं इस ड्राफ्ट में। चलिए पेपर फर्स्ट का यूनिट सेकंड का एक टॉपिक देखते हैं, इंडियन एजुकेशन सिस्टम। इसका क्या मतलब हुआ? गुरुकुल पद्धति, गुरु शिष्य परंपरा अब इतिहास का अंग होगा, माने इतिहास की पुस्तकों का अंग होगा, हमारे विद्यार्थी पढ़ेंगे, समझ, समझेंगे इसको। पेपर फर्स्ट के ही यूनिट थर्ड का एक टॉपिक देखिए, कॉन्सेप्ट ऑफ वसुधैव कुटुंबकम। कैसे? Man, family, society and world, यानी व्यक्ति, परिवार, समाज और विश्व के बीच आपस में कुटुंब का स्नेहपूर्ण संबंध कैसे बनता है, यह हमारे बच्चे समझेंगे। वाह वाह, क्या बात है। इसी पेपर का यूनिट फोर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझिए। Science, environment and medical science. अब देखिए इसमें क्या है। Science and technology in ancient India, environmental conservation, Indian view, माने प्राकृतिक संरक्षण का भारतीय दृष्टिकोण क्या है, यानी जो हम रात में पेड़ पौधों को नहीं छूते क्योंकि वो सोते हैं, पेड़ पौधों में भी जान होती है, ये सिद्धि हुआ है भारतीय धरती पर, तो ये सब इसमें सब हम इतिहास के रूप में पढ़ेंगे। साइंस ऑफ लाइफ, इसका क्या अर्थ है? माने जीवन का विज्ञान। जीवन का विज्ञान क्या है? आयुर्वेद, योगा, नेचुरोपैथी। उफ, सांप लोटना तो बनता है। चलिए सांप लोटने दीजिए उनकी छाती पर। अपने अगले टॉपिक को देखते हैं, Indian numeral system and mathematics. इसका क्या इंपॉर्टेंस है समझिए। एक गाना सुना होगा आपने, मनोज कुमार ने गाया है, जब जीरो दिया मेरे भारत ने दुनिया को तब गिनती आई, तारों की भाषा भारत ने दुनिया को पहले सिखलाई, देता न दशमलव भारत तो चांद पे जाना मुश्किल था, धरती और चांद की दूरी का अंदाजा लगाना मुश्किल था। ये गाना है और यही सच भी है, लेकिन यह गाना हम ही गाते गुनगुनाते रहते हैं। दुनिया इसे नहीं मानती कि जीरो और डेसिमल भारत ने दिया है, क्योंकि इसके लिए कभी कोशिश ही नहीं हुई, क्योंकि पूरा सिस्टम किनके हाथों में था क्या बताऊं उनके बारे में। अब इसकी शुरुआत होगी, हमें खुश होना चाहिए कि ये सब बदलाव हो रहा है। चलिए अब इस पेपर का यानी पेपर फर्स्ट का यूनिट फाइव देखते हैं, इंडियन इकोनॉमिक थॉट। अभी तक यही माना जाता है कि हम भारतीयों के पास तो कोई अपना आर्थिक चिंतन ही नहीं है। हमें तो ये सब पहले मुगलों ने सिखाया, फिर अंग्रेजों ने सिखाया, लेकिन अब सब स्थिति उलट जाएगी। आपको समझ आ रहा है कि लोगों के दिलों पर सांप क्यों लौट रहे हैं। चलिए आइए अब समय बचाते हैं और सीधे पेपर सेवन पर चलते हैं। पेपर सेवन का सेकंड यूनिट देखिए, अफगान एंड मुगल्स। अभी तक इसमें केवल मुगलों का ही इतिहास महिमा मंडन करके पढ़ाया जाता रहा है, लेकिन अब इस यूनिट में अब हमारे विद्यार्थी महान हेमू विक्रमादित्य यानी द ग्रेट हेमू विक्रमादित्य, जिन्हें वामपंथियों ने केवल हेमू बनाकर छोड़ दिया था, उनके साथ ही महाराणा प्रताप, रानी दुर्गावती, चांद बीबी, यानी अब भारत की गौरव गाथाओं का अध्ययन भी इतिहास में शुरू होगा। यहाँ यह भी आपको बताता चलूं कि पहली बार इतिहास की किताबों में मुगलों सहित सभी बाहरी आक्रमणकारियों को ऑथेंटिक रूप से आक्रमणकारी यानी इन्वेडर्स कहा गया है। इस पर सेक्युलर बिरादरी की नींद हराम हो गई है।
इस पेपर सेवन की थर्ड यूनिट तो बहुत ही ज़बरदस्त है। इसे देखकर तो वामियों को दस्त ही लगने वाले हैं। ये है Aurangzeb, Shivaji and other powers, माने औरंगजेब के सामने शिवाजी खड़े हो गए हैं जाके। Resistance of Mewar and Marwar, राजपूताने का गौरवशाली इतिहास। आक्रमणकारियों ने राजपूताने को विजित करने की, उसे उस पर विजय पाने की भरसक कोशिश की, लेकिन कैसे वहां से खदेड़े गए, इसका इतिहास हमारे विद्यार्थी पढ़ेंगे। साथ ही पढ़ेंगे rise of Marathas under Shivaji, मराठाओं का गौरवशाली इतिहास। और उसके साथ बहुत सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जो मैं मान रहा हूँ, Maratha administration, concept of Hindu Pad Padshahi. ये क्या है हिंदू पद पादशाही? माने हिंदू साम्राज्य की स्थापना जो छत्रपति शिवाजी महाराज ने की थी। क्या हम कभी सोच सकते थे कि हिंदू साम्राज्य की स्थापना कैसे हुई थी, उसका कॉन्सेप्ट क्या है, माने हिंदू साम्राज्य का कॉन्सेप्ट क्या है, ये हम कभी इतिहास की पुस्तकों में पढ़ेंगे? लेकिन अब ये पढ़ाया जाएगा क्योंकि UGC ने अपने जो Draft है उसमें दिया है और वह निश्चित रूप से अप्रूव होगा। Resistance of Sikhs, Jats and Bundelas, देश की शूरवीर पराक्रमी जातियों का इतिहास, गजब। अब समझ आया क्यों सेक्युलरिस्ट जमात इतिहास के भगवाकरण का आरोप लगा रही है। उन्हें लगाने दीजिए आरोप, हम और आप इस भगवाकरण का स्वागत करते हैं। आखिर में चैप्टर नाइन पर सीधे चलते हैं। चैप्टर नाइन का यूनिट फाइव, आपको मज़ा आ जाएगा। मेरा यह वीडियो बनाना, आपको बताना और आपके द्वारा देखना पूरी तरह सफल हो जाएगा। फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, यानी अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम, भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम। सबसे पहले इसे किसने लिखा और किसने कहा, जानते हैं आप? वीर सावरकर ने। बस ये तो उनकी छातियों पर हथौड़े का प्रहार हो गया। वीर सावरकर को श्रद्धांजलि सेल्युलर जेल जाकर, वीर सावरकर के चित्र का अनावरण संसद भवन में, और अब वीर सावरकर का इतिहास टेक्स्ट बुक्स में पूरे गौरव के साथ। आखिर पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने यूं ही तो वीर सावरकर को महान नहीं बताया था। मित्रों, अभी तो यह केवल शुरुआत है और बहुत लंबा लंबा रास्ता तय करना है, निश्चित होगा। तब तक इस वीडियो को अपने सभी परिचितों तक पहुंचाकर उन्हें जागरूक करें, कमेंट जरूर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, अपना ख्याल रखें, प्रसन्न रहें। नमस्कार।